बाबा साब ने जो दस्वी पृतिग्या हमें कराई वो थी कि मैं समान्ता के लिए समान्ता की स्थापना के लिए काम करूंगा अगर हम बाबा साब के पूरे जीवन को देखें तो उन्होंने अपने जीवन में समान्ता, स्वतंत्रता, बंधुता इसी के लिए काम किया है और अगर वो हमें यादेश दे रहे हैं कि हमें समान्ता के लिए काम करना चाहिए कि मैं जीवन भर समानता के लिए काम करूँगा समानता की स्थापना के लिए तो हमें इस महत को समझना चाहिए उन्होंने कोई भी बात परमपुजे बुदिस अद्बाबासाब डॉक्टरम बेटकर ने कोई भी बात ऐसी नहीं की ऐसी नहीं कही जो उन्होंने अपने जीवन में अपनाई ना हो जिसको अपने जीवन में उतारा ना हो और समानता की बात बहुत बड़ी बात है अगर इससे पहला भी जो उन्होंने नवी जो पृतिग्या हमें दिल आई वो भी समानता पर आदे रही थी कि मैं मनुष्य को सभी मनुष्य एक समान है ऐसा मैं मानूँगा और ये भी जो दूसरा है इसमें और बिल्कुल कर दिया कि मैं समानता के सिध्धात की इस्थापना के लिए जीवन भर कारिय करूँगा हम इंसान इंसान मनुष्य मनुष्य एक हैं तो एक समान है विश्वास बढ़ेगा, एक दूसरे में विश्वास बढ़ेगा, हम एक दूसरे को सहीयोग कर सकेंगे, और जब हम एक दूसरे को सहीयोग कर सकेंगे, तो निश्चित रूप से सहीयोग करते हुए आगे बढ़ सकेंगे, जहां भेद होगा समानता में, जहां इंसान इंसान म बड़ा मानेंगे, एक को उच्छ, एक को नीच मानेंगे, तो निश्चितुप से वहां समानता नहीं है, और जहां समानता नहीं है, तो वहां देश होगा, वहां गेरना होगी, वहां नफरत होगी, और जहां गेरना होगी, जहां नफरत होगी, जहां देश होगा, वहां तरक होगा जब हम इंसान को इंसान के रोप में मनें और उसको समान तक अधिकार दें और समान तक अधिकार देंगे तभी आगे बढ़ेगा दुनिया में आप कितने ही देश जिने आज हम विक्सित देश कहते हैं यह विक्सित देशों के साथ सथ हम उस इंसान को भी देख लें जो भी महान पुरुश रहे हैं जितने भी महान व्यक्तित हुए हैं वो सारे के सारे उन्होंने इंसान और इंसान में कभी भेद नहीं किया उन्होंने सब को समान माना कोई किसी भी संपरदाय में जन्म ले कोई किसी भी जाती में जन्म ले किसी भी ग समान है और इस दुनिया में जब हम सब समान हैं तो क्यों न एक दूसरे के प्रति समानता के विभार करें और जब हम समानता के विभार करेंगे निश्चित रूप से इंसानियत मानवता तरक्की करेंगी इसलिए जो बाबा साब ने कहा है कि समानता के सिध्धानत की हमेशा व हमें भी बाबा साब के सिद्धान को मानते हुए इसी के लिए काम करना चीए क्योंकि ना केवली हमारी बलकि तमाम मानवजाती की तरक्की के लिए और प्राणी मात्र की तरक्की के लिए बहुत आवश्यक है और यही सब की भलाई के लिए जरूरी भी है